तन्वाखे गुरू पावडी कपड रूप सुहावणा चड दुनिया अंदर जावणा मन्दा चंगा आपना आपे ही किता पावणा कपड रूप सुहावणा चड दुनिया अंदर जावणा मन्दा चंगा आपना आपे ही किता पावणा खुकम किये मन पावदे राह पीडए अगय जावणा नंगा दूजक चालेया ता दिसै खरा डरावणा कार आउगण पच्छो तावना नंगा दूजक चालेया ता दिसै खरा डरावणा कार आउगण पच्छो तावना सुभाय मान गुरु स्वारे सत संगी जनो सत्गुरांदे आसा की वार्दी चौद्मी पौडी नाल जो दो शलोक दर्ज ने उन्ना शलोकां दी विचार अज सुभा दे दिवान तक आपां कर चुके खांग इस चौद्मी पौडी दा पाठ आप जी ने खुन सर्वन की ताख है सुभा असी विचार ते इते बिश्राम रुके असी जा रुके सी कोह नानक ने चोत्यावै बिन सत्गुर वाट ना पावै आओ इस तो अगे इस पौडी नो उस लड़ी दे अधीन आपां विचार सकिये आप जितने हजूर दे चरना विच उपस्तित हो हाजिर खो सत्गुरु गुरु नानक सहिब जी किर्पा करन सडे इस चंचल अवैडे माननो टिका किते बक्ष देन खिर्दे दी पावना इकागरता नाल सत्गुरु आप विच वर्त के विचार करा लें करो किर्पा साद संगत जी आप प्यार अदब नाल असीस बक्ष देखोए उचारन करो जी सत्थ नाम सत्गुरु गुरु नानक सहिब जी महराज हाजूर ने चौदमी पौडी दे पहले सलोक दे वेच उस वखावे दे परपंच पखंड़दा जिकर कीता जिस कोल देख बहुत है पुशाख ओदी बारो रहनी बहनी कुछ वक्त वास्ते परभावत जरूर कर दीए पर जदो इनसान नजदीक जन्दा है ते जो बारों दूरों दिस के परभावत कर रहा सी नेडे जाके ओदे पले निराश्ता पइंदीख है मैं इशारा कर रहे हैं कि सिम्मल रुख सराईरा अत दीरग अत मुझ क्योंकि विचार दी लडीनू असी पौडी तक लेके तुरांगे जोसी अरम की तीख है सिम्मल रुख सराईरा अत दीरग अत मुझ ओए जे आवें आशकर जाहें निरासे कित फाल फिकके फुल बाकबके कामना आवें पत सिंबल दा दुखाव दिखावा उस दा अकार पंचिया नू परभावत कर दे ते ओ अपने अंदर इस परवनू भी पाल लएंदेने के ए सामने वाले रोखनू जेड़े फाल लगेने इना फ़लांदा रास साड़ी त्रिपती कराएगा सानू रजीमा देगा पर हजूर के ने जदो पंची नजदी कम दे उस फाल विच फोका रू निकल दे ओ विचारा निरास जानदा है के जेड़ी आस लेके मैं आया ओ कुछ मैंनू खाकीकत विच नहीं मिलिया ते उस दिन भी ते सुबा भी मैं अर्ज कीती सी इस दा पाव एवे के वखावे दा लिबास वखावे दी शबदावली कई वरी जगयासुआनू परबाबत कर दी खे पर जेड़ी पोखल है के पंची सिंबल को लोंदा है ओ दी पोख दी पूरती ओ रुखनी करदा इस से तरह जगयासु जड़ी पोखल है के उंदा है कई वरी पखंडी बार मुकी लिश्क पुश्क वाला ओ अंदरूनी पोखल है के आए को जगयासुदे अंदर दी पोखनी दूर कर सके पा क्योंकि ओ जो कुश लेना है ओ थो मिल नहीं रहा सत्गुरू ने उस विच सिंबल भी जिकर की था खुण दूजाश लोक जो सुबह सां विचारया सी के पड़ पुस्तक संदया बादंग सिल पूजस बगल समादंग मुक चूट बेपूखन सारंग त्रैपाल ते हाल विचारंग गल माला तिलकल लाटंग दोय तोती बस्तर कपाटंग जे जानस बर्मंग कर्मंग सब फोकट निश्चो कर्मंग को नानक निश्चो त्यावै विन सत्गुर बाट ना पावै सुबह सी विचार चुके खांग ए शलोक असल विचे किसे विदवान पंडितनों मुखात्ब करके उचारन कीता है हैता पर्थाए शलोक के जेड़ा पाठ भी पड़दा है पोथिया पड़के संत्या आद संद्या आद कर्म भी करदा है गैतरी मंतर भी जापदा है बगले वर्गी समाधी भी लांदा है पर अंदर कपट रख्या हुया है बार मुखी तिलक भी ने उसकोल माला भी खाय तोतिया भी ने पर हजूर के ने अंदर निश्चा कोई ने जे किते ओ यकीननल ब्राम कर्म करे ब्राम कर्म सुवे अर्ज कीती सी के परमातमा दा सिमरन घी साव तो उत्तम बर्म कर्म है जे ओ परमातमा दे सिमरन पा जनविच बंदगी भी जुड़ जाए ओ यकीनन जानो एना कर्मा नो फोकट जम समझेगा ते सत्गुरु ने अखीर विच क्या सी कोई नानक नेचव त्या हुए नेचव दा अर्थ की तासी यकीन, प्रोशा, शर्दा, फेथ, विश्वास जेडा इनसान पार बरं परमेश्वर दे नामनो पूरे विश्वास दे नालते आवेगा ओ सच मुच अंदर दे रास्ते प्रभु विच अपेद होएगा पर इस गाल दी समझ गुरू तो बिढानी पैंदी कोई नानक नेचव त्याव है विनसातगुर वाटदा अर्थ रस्ता मारख एक नेचव सवा मेर्ज की तीसी प्रोशा सब तो पहली गल जड़ा अद्रिष्ट खै जड़ा रूप, रेक, चक्र, चिन, कुछ भी नहीं एप प्रोशा बना लेना के जिसनों मैं जापना प्याँ ओ खै बड़ी बड़ी गल खै नेता मनुकी मन अकार पाल दै मनुकी मन केंदा मैं उसनों मनांगा जो द्रिष्ट मान के पर असी पूजा उस दी करने पयाँ के जड़ा अद्रिष्ट के ओधी खोंद के जमें सहब ने ए बचन की जेन और बरन जात और पात नहें जें रूप, रंग, और रेक, पेक को कह न सकत कें एतो तक उस दा कोई रूप ने, कोई रेक ने कोई जात ने, कोई रंग ने कोई कुछ भी ने, एई शब्द वरते पर अगली गल कई के अचल मूरत, इदा अर्थ ए नहीं के ओब खे नहीं अचल मूरत दा अर्थे के एई यकीन जान जिदा रूप रेक रंग कुछ भी नहीं सच एवे के ओख है महराज किने अम्मितोज कही जए ओदी शक्ती ओदी बालदा कदी किसे ने अंत नहीं बाया मेरी बिन तीसी नेचो त्या वैदा अर्थ पहली गल ओख है दूशरी गल कला खै इनी ओएक ओख होंदे जेडिया सारिया थामाते विया पक है хैदा अर्थ में नेचो देःत्स कर लगा पौडी नजोड के मन लो के ओख है पर हैदा अर्थ ए नहीं के ओख किसे एक चार दवारी तक सीम्द खै वो खै किसे ओ उख एक एक यिलाके तक सीम्द खै है दा अर्थ कहे के पार ब्रहम परमेश्वर तू सब नी थाईं जिता हो जाईं है दा अर्थे तू सारियां थामाते में ते ए भी साच कहे जिनने उस परमशक्ती परमातमानू रबनू अल्लानू वह गुरूनू एक दैरे तक सीमत रख के क्या के ए पत्थर दी मूरती च्खे दूसरे ने कहाँ देता ए मसीत वी च्खे मैं बिंती करांगा गुरू गरंसाइब दी गुर्मत कहिंदी ये खैजरूर पर उनू ना ता मूरती तक सीमत करो ना उनु मसीध तक सीमत करो मैं अगली गल कह देया दिरता नल कहनी पहन दिये के साचे वे के परम पिता परमातमा दी खौनद नू गुर्द वरे दी चार दोरी तक सीमत मत करो उके वले के धैरे तक सीमत निकी जे उस है वाली ताकत नू नेच्चो जिनु बानीच मैं शब्द वर्तिया के परमातमा है कबीर साहिब ने एक दलील देती वो किनने अल्लह एक मसीत बस देखे जे रब सिर्व एक इटांदी चारदवारी मस्जदे तक महदूद के सीमत के अवर मुलत किसे केरा इस मसीत तरम अस्थान तो बाहर जिड लोक ने उनननु समालन वारा केडी शक्ती केडी ताक तक है मैं बिन्टी कराँगा तरम अस्थान हुन्दे ने तरम दे गुण सिखन दी जाच आजाए पर चिते रखे ओ तर्म अस्थान तो बाहर जा कि उन्हा गुनादी प्रैक्टिस भी करेंगे यू कह लवा कि एक इंसिचूट जहां एक अधारा एक सकूल वद्यालिया किसे बच्चे नू तलीम देंदा है इदा मतलब इस बंतेन समझ पहे जाए ग्यान आजाए तलीम को वेदे कुल पर उस तलीम दा फैदाता हैं जे ओ फिल्ड वी जाके अपने सिखे हो ग्यान देना लोकां दा पड़ा भी करदा है फिर बिंती सुने है दुनियावी जी उदारन कोई एड़ी पायदार गाल नहीं में कर रहे हैं बख्ष देयाजे पर समझ नुवास देख एक बच्चा मेडिकल कालच पड़ दा है उस तलीम ले रहे है पर याद रखो ओ डॉक्टर बन के जदो बार निकले ते ओ दी पैद लोकांदा इना पड़ाना कोवे कालच वद्याले सकूल मदरसे तरम शाला गुर्दवारा तरम अस्थान इस करके ने के बंदा तरमदा ग्यान खासल कर सके उस ग्यान नु चार दौरी तो बार निकल के लोकांदी करकरी तक पुचा सके मेरे सत्गरू ने रोहानियत ग्यानों एक देरे तक सीमत नहीं रखें चलो कल सुबा शलोक चलना है दया कपा संतोग सूत ओदे विच मैर्ज करांगा हजूर ने क्या भी देख कि नेच्चो त्यावेदा अर्थे रब्दी शक्तिनों एक तर्थी तक एक वजू तक सीमत मत करो अल्ला एक मसीत बस्त खे अवर मुलक किस के रहा हिंदू मूर्त नाम निवासी दोह में तातनाखी रहा है दूसरा कह रहा है ओ मूर्ती विच खे बाबाजी दा बोलके कबीर सेविदा दखन देश खरी का वासा पस्चम अल्लह मुकामा दिल में खोज दिले दिल खोजो एगी ठोर मुकामा जेड़ा दिल विच खे मेरे दिल विचे एदा अर्थ एनी के दिल में खोज दिल है दिल खोजो एक कम्यूनिटी नो कह देता के सिखो तो आड़े दिल विचे हिंदू और केवल तो आड़े दिल विचे याद रखो human being परमातमा ने जेस दी body विच आपनी चेतनता टिकाई है हर परमेश वर्दी जोता सारिया थामाते ही विदमान के इसे करके बाबा जी दा शबत तुसी रोज रात नो पढ़ देखो के सब मैं जोत जोत खेश होए ओ जोत एक शरीर तकसीमत ने मैं नेचो दे अर्थ कर रहा है ओ खे तेकला खे लफज एक देरे तकसीमत ने ओ सारिया थामाते है इस यकीनाल के तू जा पोनो हजूर ने कहा है के देख दिल मैं खोज दिल है दिल खोज जो एही ठोर मुकामा साम मैं जोत जोत खे सोए तिसदा चानन साम मैं चानन खोए पार समझ पाएगी गुर साखी जोत पर गटो गुरू दी सिख्या ने चोदा अर्थ पह जो पह जाए खे पर चेते रखे और दुनिया दी मुथाजी मुकलाग पहेगी क्योंके मनुखी मन दृष्ट मान दे लोकां दे खत देख दाए ओ अदृष्ट दे खत थामल चातीनी मारदा फिर ते अनल में शबद दुरान लगा असी अकानाल देस दियां चीजां ते यक करने हैं पर अन दिस दी जेड़ी परम शक्ति के ईद दे ते यकीन परुसा किसे टामे टामे नबांदा खे इस से करके बंदा बंदे दे हत्थांवा देख दाए ओदे खत्हां दा ख्याल नी करदा जेड़ी दी दे दे नी अन देश दे भी लोकां दींग चोलिया पर गश दिस दे नहीं हम दिस दा बक्षिश कर रहा है हजूर ने क्या पहली गल ने चोदा अर ते ओ खै ते दूसरी में बिंती कराँगा ओ कला खै नी मेरे नाल खै है ते मेरे नाल दो शब्द ने ना ए भी एमेनी में गल कर रहा है बरी गले समझे ओ एक है ते एक नाल होना दोग अला ने ना खैदा अर्थे मान लो असी जिनने थे बैठे है बच्चे बैठे बजर्ग बैठे बीबिया पहना कि आपां सारे परवार दे जिनने रिष्टेदार खूंद दे है इस ते गुर्द वरे आए है सारे नहीं आए पर जेडे सारे परवार दे जीने ओ खैन है दर्थे उना दी खूंद खै कोई परदेश वेचे कोई देश वेचे कोई नेडे वे कोई दूरे खै जरूर पर मैं बिंती करांगा प्रभू इस तरह खै नहीं कि जिमें मेरा बच्चा खै पर मेरे कौल नहीं पर मातमा खै दे अर्थने ओ खै ते मेरे अंग संग मेरे नाल खै एक है नेच्चो खै भी ते मेरे नाल वे कोई फिर सुनो खै दे अर्थे खूंद बढ़े हां दीख पर खूंद अंग संग नहीं परवार दे जीन खैन पर नाल नहीं मित्टर खेन पर खर था नई ने चोदा अर्द प्रबु खे ते खे दे नाल और मेरे नाल खे ताह« है सथ़ गुरु ने बाणी विच कया कारबार तेरा पर्वासा तू जान कैक है संग मेरे नाल खे है, कला प्रबु नून नहीं इवन के शब्द विच गुरू नू भी क्या है के सो साथगुर प्यारा मेरे नाल खे नाल प्रोसां खे सो साथगुर प्यारा मेरे नाल खे जित है कित है मैंनू ले छढ़ाई मैं बिंती करांगा खे इनू क्या के जाहर जगूर खे के हाजर हजूर खें बेद कतेब संसार खबाहूं बारा नान का पात शादीस है जहरा खें मेरे नाल खें मैं अगली बिंती करांगा निश चोदा अर्थ कला खुएते नाल नहीं जो मैं हरकता कर रहा मेरे शरीर दियां हरकता मी देख दे क्योंके आज जो आप बचन उना है ना के मन्दा चंगा आपना आपे ही कीता पामना एक अलग जरूर आपा बाणी चो देखनी है भी एस सारा जो कुझे सी कर रहे हैं को यह नू देख रहे है नंगा दोजक चाले आदा अर्थ कीक है एवी एवी आप आप बचन देखांगे फिर बिंतिक है के ओ पार ब्राम पर मेश और वे गरू कला खैनी ओ मेरे नालख है सो साथ गुर प्यारा मेरे नालख है जित है कित है मैनू ले छडाई ओ मिनू छडानदा ओ खै मेरी यां खरकता देख रहे है गुर्म खो बिंति जे असाधे शेरीता के दा चार पुट पांच पुट छे पुट साधे छे पुट साथ पुट इन्ने डिया दिया ने परमातमाता इन्नी सुक्षम नजर वाला का है ओ निके निके सेल नो मी देखदा जेडा साधी बौडिच अक्षा नाल भी नी देखदा पुट ओ दाने विच बैठे कीडे नो मी देखदा ओ नमो बीज बीज जाए बीज विच टके कोई बीज नो मी देखदा पुट गुरु नानक साहव दे बोलने के खसम है नदरी कीडा आवाए जेते तू गए दाने ओ ओ तां कीडिया नो भी देखदा पुट मेरी बिंती ओ खए मेरे नाल खए फिर गुर्म खो ओ देखदा भी ये ओ सुनदा भी ये ओ वाचदा भी ये पर हाँ एक बड़ी ओ दी वड़ी बख्ष जे सब कुछ वेखन दे सुनन दे बाब यूद ओ दी जराँ देनी वड़ी है के बंदे दे अउगन देखदा भी है पर जर के फिर भी उनू सुवेरे रोटी देई जानदा भी है क्योंके बड़ा समरात भी है देखदा है सुनदा ने चोदा मारत कर रहे हैं को नानक ने चोट्याव है फिर जरी खूंद सुनदा देखदा है उनू यकीन शर्दा पामना नलत्याव है पर एदी समझ गुरू तो बिना नी पैनी विन साथ गुर वाट ना पावे गुरू तो बिना रस्ता कौन दसेगा मार्ग पाए उद्यान में गुर्दस से पेद जिमें जंगल दा कुई जानकार मन लो जड़ा जंगल टेडे मेडिया जंगलां दा जानकार खै उग गवाचे कोई बंदेयानू दस दिन दा जित्थे तू फास गया है ए तू इस तरह निकल सकने जिमें जंगल दा जानकार सच एवे के पुल्यानू राधास दिन दा समरात गुरू पटके कोई बंदेनू जंदगी दा राधास दिन दा मार्ग पाए उद्यान में जहां साइब ने क्या पुले मार्ग जिनें बताया ऐसा गुर वडपागी पाया सिमर मना राम नाम चितारे बस रहे खिर दे गुर्चर्न प्यारे साथ गुरू केंदेने तू बगल समादी ना ला तू वखावे दियां गला ना कर एमें पत्थरा नो पुजी जाना है चूट बोली जाना है पढ़के बैसा मबैसा जी पई जाना है तू इक को कम कर को नानक ने चोत्याव है शर्दा नलत्या पर यकीन गुरू तो बिणा नहीं खुण अगली जड़ी पाउडी है जड़ी चौदमी पाउडी नल ए सलोक ने एक एक तोक आपाँ विचारांगे ओदे अर्थ भी ओदी विस्तार सहत व्याख्या भी करांगे पाउडी कपड रूप सहबने शब्द वर्तिया सुहावना मेरी बिंती सुनियो नाने नल पड़ना सुहावना खाए नू लगा कनना जरूर बोलने कपड रूप सुहावना सुहावना नहीं कला सुहावना नाना कीरते लगाए सुहावना नहीं पड़ना कपड रूप सुहावना छड दुनिया अंदर जावना जजे नू कलना लगाए कला जावना नहीं जावना कपड रूप सुहावना छड दुनिया अंदर जावना एदे अर्थ बड़े सरल जय लाग दे बया कपड़ दा अर्थ हो गया बस तर कपड़े रूप दा अर्थ सी करांगे सुन्दरता चेरा शरीर दी देख सुहावना दा अर्थे जिड़ा शूबनी के जिड़ा चंगा लाग रिया जो कपड़े ने मैं बयंती करांगा सब ने अर्थ कीते ने कपड़ रूप दा रूप दारत किता शरीर रूपी कपड़ा बौडी रूपी कपड़ा चमड़ी रूपी कपड़ा पर नहीं एथे गाल नूँ देखो a कपड दे रूप दो शबद ने अखरी अर्थ कपड रूपदार ते कपड़ा ते सोहपण शिरीमान पाई वीर सिंगोना ने जदो इस पवड़ी दे अर्थ कीते हुए कि दों कपड पाददा अर्थ कहा है कि शरीर न जुड़ी होई सब्सक्राइब फिर सोने हो शरीर नाल साधे जुड़े खो फदार्थ ते उठे कले कपड़ें नहीं चेते रखें कार वी ओदे चाजाएगा जमीन पुहें पांडा वी ओदे चाएगा तन पदार्थ भी ओदे चाओँगे कपड़दा अर्थ कहे के बोड़ी ना जुड़ीया कोई पदारत कले कपड़ी ने ते रूप पददा अर्थ है के शरीर दी वाशना वाली सुन्दरता हालांके मैं बाणी चो बिंती करांगा मारा जिन एनी क्या भी तेरा चेरा करूप हो वे साथगुरू ता कि ने जे पर साथ तेरा सुन्दा रूप सोप्रबस जब उसदा अनूप सोप्रबस मरो सदा अनूप कि ने जे दी किर्पा नल तेरा चेरा आतदा सोने इस सोने चेरे नो देखके उस सोने रब नो जाप जिनने सोने ने ते नो सोना बना देता है पर ये थे रूप कपड़ दा अर्थ ओ चीजां जेडियां बौडी दे कामा उनवालियां ने तानपदा अर्थ ते रूप पड़ दा अर्थ करांगे साधे शरीर दी चमड़ी सो अपन नर जुड़िया शाथ गुरू के देने कपड रूप सो हामना पामे पड़ दार्थ ने ते पामे शरीर दी सुंदर ताखे पामे तानपदार्थ ने ते पामे शरीर दी खेच खे इना दोना चीजा ने पड़ दार्थ ने भी ते शरीर ने भी क्योंके शरीर ली आपां पड़ दार्थ कठे करने शरीर वास्ते पदारत वरत ने शरीर ने ते शरीर दी वरतों विच कठिया कीतिया हूँ या चीजां चेते रखो ने सब ने चढ़ के चले जाना एक दिन आपा चढ़ के दुनिया तो जाना है ए अंदर रहे जाने के कपड रूब सोहामना चढ़ दुनिया अंदर जाना एनु दुनिया मिच चढ़ के जाना दा अर्थे आपा खोर किते जाना है अव पहली मैं बिंती करांगा मैं दोनु लफजां दी गुरू बक्षिस नाल कपड ते रूप दी व्याख्या गुरू गरंसेव दी बानी चुकरनी चाना पहला शब्द सी लांगे कपड पदार्थ दूसरा शब्द खैरूप जो पदार्थ मैं तुसी इकठे कर रहे है इस गलनु यकीन जानियें भी एपदार्थ विच्चो एक तेल वी सा डेनाल नहीं जाना गुरू बानी इस गल्दा वार वार खोका दें दी दूजी गल के एपदार्थ जिननु चूट बोल बोल के कठा कीता है बंदे दा शरीर जदो मुर्दा खुंदे ते बाकी कर दे जी जेडेने ओश शरीर नु ता सामदी सामदेने पर सब तो वड़ियों ना नु चिंता लगी उन दी जो कुझ ने कठा कीता है पता ता करो राक के किते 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 गया है ते गुरू सहीब ने बानी चे इस बंदी बड़े परमान देते हजूर ने ता शब्द वरते के बंदे दे तानपदारत दी खालते इस तरह हुंदी कबीर सहीब दा एक बचना है जो मद मा की त्यों सथोर रस जोर जोर तन किया शब्द जोद वपाक जानदा है ओ एड़ी विचारी बादकिसमत इकठियां कर दिया रही यां मखियां ते ओनानू तूनाल उड़ा के खाथनल परां करके शैद निचोड़न वाले खांड वाले की खोर आ गए दुनिया दे पदार्त जेश दिन दी सुरुत संभाली बुड़े पे तक पूरा जोर लाया प्यारे ओ साचेवे मौत बंदेनू अगे लातुरी जिनने कठे किता मगरों पोत पोतरे गुलचरी उड़ान लाग भाए दुनिया चे छाड़ किया जो मद मा की तियूं सठोर रस जोर जोर तनकिया मरती बाहर लिओ लिओ करिया पूत रहन क्यों दिया गुरू गरान साहिब के इंदेने क्यों रहन देता कबीर साहिब दी चलो एक बचन खोर ले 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 कपड रूप सोहामना ओक इंदेने कबीर कवडी कवडी जोर कै जोरे लाग करोर पहला चलो पैसे सान रुपई ये कवडिया एक एक पैसा कथा कथा करकर के लखा करोड़ा जोड ले आज चलो बैंक बैलेंस ने बंदा लोकल च सब कुझ राख दाए जहां शी देखने हैं प्राने समय कीसी जा कडेच पाके मिटी च दाब देना ते जिनना कुल हीरे मोती उन्देसाना प्रोसानी सी उन्दा अला आते ओ की करदेसन कपडे दी लम्मी थैली बना लेनी उनु बाबा जी ने शब्द बरते हैं वांसली लंगोटी शब्द बरते हैं जी लंगोटी दा अर्थ तान टकनवाला कपडा नहीं लम्मी जी एक थैली बनानी ओदे विच पाँ पाँ के पैसे सोना की रेम होती जदो सोना रात नू लाकनल को टके बन लेना ना उन्दोन जाना स पर जिस वकत मौत होई महराज केंदे ने जिन उट्टे डिनल बन के राखदा सी पहला बच्या ने ओई खोली जड़ी लाकनल बनी सी बाद विच बार रोडा पाया के साधा बुड़ा अज मार गया है सब तो पहला लंगोटी खुची यह अपा छड़ना के ओ लाकनल बनी बैठ है पर बच्या ने ससकार विच उनों सड़ नहीं देता ओछड के जाना प्या महराज किनने कबीर कोडी कोडी जोर कै जोर है लाकरोर चलती बार ना कच मिले ओ लई लंगोटी उस बंदे दी जड़ी वांसली सी ओवी उना ने तोड लई तन गुरु गोबिन सिंह महरा आज उना दा एक अमरत बचन सवया में आपने जरूर सांजा करने है सुभावी अर्ज की तिस उस विच दातार ने साड़े मनुखी मानुच जोड़ियाख है के मना कोई सोच तूँ ओ बचन खैजी सत गुरु गुरु कलगी तर जी दा ओखै तो तन त्यागत ही सुन रे ज चो आत्मा निकलेगा एस चाही जड़ियाज पौडियाशी पाड़ रहे हैं एदे विच सारे राम राजे माराज जड़ियाज आडर मारज ने चोके फलाने नू अंदर सट देओ फलाने नू कैद कार लिओ फलाने ते फलाना पर चापा देओ एदे विच भी गुरु मन पाम दे रापीड़ अग्याज जावना मन मरजियां कर एक दिन मरं तो बाद तेनू योखे रस्ते विचो निकलना पाएगा ओथे हुकम नहीं चलने फिर बिंती में करांगा सेव ने क्या तो तन त्यागत ही सुन रे जड़ जड़ दार थे ओ मूर खा तेरे शरीर विच चो उस हंस निकलन दी देर आतमा निकलन दी देर प्रेत बखान तरेया पज जैख हैं तरेया दार थे इस तन और तभी कह दें दी प्रेत दार थे ते पूत नहीं करना प्रेत दार थे मुर्दा हैं याद रखे हो बानी जड़ ते प्रेत लफज आया है कई वरी अबगत जो उन भी आए जमें असी पढ़ने करकी नार उरह तन लागी ओतो पूत पूत कर बागी उदार थे मुर्दा तो तन चागत की सुन रे जड़ प्रेत बखान तरे अपजजेखें पाउन पवन पंड़ार तन दे खदाने तरा जमीन गड़ दर थे किले पाउन पंड़ार तरा गर जेत चाड़त प्रान बेगान कहें कहें जदो प्रान छड़े सब कुछ बखाना हो गया पाउन पंड़ार तरा अगर जेत चाड़त प्रान बेगान कहें कहें महराज केंदे ने पुत्तर कलतर सुमित्तर सखा ए सच जी पुत्तर आगए कलतर दर ते इस्तरी नजदीक दे मि भी आ गए पर सत्गुरु के देखो इनने जी कठे होए किसे बंदे ने क्या भी ए बंदा इनने साल कर दी खातर मर गया कमा देयां सब ने कोगल कई भी ससकार करन दा टाइम केड़ा रखे आ हैं कदे किसे ने क्या भी रखना किने दे रखे साच जी इनन राश्त ना चले जान कथा नू कदी वी किसे दी डैत दी खबर मिले किसे ने क्या भी उन किने दे रखना है इको गल पोछ दे उन दे ने ससकार दा टाइम किने वज़ो कर रोला है कि चलना आख है चलन वारे लोग पोछ दे ने रखन वारे कदी किसे ने कुछ है तो तंत्यागत ही सुन रे पाउन पंडार तरा गड़ जेतक छाड़त प्रान बेगान कैखें पुतर कलतर समुतर सखा ए बेग नकारो इनु छेती करो कड़ो आइस दैखें चेतरे चेत अचेत महापच अंत की बार अकेलो ही जैड़ जो तु इकठा कीता साथ गुरू ने पहला शवद वरते कपड़ कपड़ दे अर्थ में कीते ने बाउडी नल जुड़े कोई पदार थ ओ कार हो वे ओ बज कपड़े खोन ओ जो मर जी हो वे सची हे वे बंदे दी पोखवी हे वे ते दास देने एक वर अर्थ किती से एक गुरू गरन सहीव चेक शलोक अंदा बाबा सहीव दा फ्रीद जी दा ओ किनने जदोई इनसान क्यों के आज सची गाल जे कपड़े आं दी गाल जे बंदे दी गाल काट जे आज सच सचे वे कपड़े आंदा बखावा बहुत ज़्यादा है गुरू गरन सहीव चिता है कि शबद ओंदा जी मैं ए वी दास देने जो आज का लेस तरही है किनने कई बंदे कई आउरतां शबद वरते है माराजी ने आपने तन दी उतेज ना ले शरीर उते ओ कपड़े पांदेने जड़े अंगांदा परदर्शन करते वैगरू जी मिन बक्ष दुए बानीच जे माराजी ने शबद वरते है वाउ संदे कपड़े पैरें गर्ब गवार वाउ दा अर्थ पतले मखीन बरीक जिनना नल बौड़ी टकीना जाए महीन कपड़े वाउ संदे कपड़े पैरें गर्ब गवार महराज किनने जालबल होए नान का ओ कपड़े बिलकुल साड़ गए खत्म हो गए नान के साथ न चली जालबल होए शार ओ साड़ के राख हो गए पर वाउ संदे कपड़े किसे नल गए अज साचे में बिंती करांगा कपड़े दा परदशन खाय थे एक कोई शाक नि की आब इच सजने बिठे कपड़े दा काम कारदे आ अज एतो तक की बंदा कपड़े दे पिछे पज्या परदाए थे साच जे कपड़े करके लोक तरमदी दुनिया ची न Him कले कपड़े करके खिचे जान दे कपड़े करके दुनिया करना है ते पगमें कपडे पाके जाओं। ओ कपडे पाके गया सीता ने ओदा मुक्ट नहीं देख्या ज़िए तक न्या जान के आनो पड़ बंदा भी कपड़े नो खातिच पकड़ के अपने आप चे एप लेखा बंदा में कपड़े बारे बोज को जानना साचे ते जदो दुकान दार नो कपड़ा खरीदन लगया पुछ दा एदा रेट उ मुल दा सदा फिर एप पुछ दा एदी गरंटी एदी दस दिन दा कपड़े वेचन बाड़ा इनने साल नहीं जानदा कपड़ा किते चिजेगा नहीं कसेगा नहीं पाटेगा नहीं अपने वलो विचारा केंदा है ओई कपड़ा खरीद के इनसान दरजी को जानदा है पामें तागेदी समझ कोई नहीं पर उन्नों भी पुछ न लाग पेंदा केड़ा तागा वरतेंगा तू कपड़ा सीन लगें समझ कोई नहीं पर एप प्रेखा बांदा है ओ तागे दी गरंटी दे देंदा ओ भी अगोस्ताद निकल दा कपड़ा पाड़ जोगा पर साड़ी सीन मारी नहीं उदर दी खुंदी तागा नहीं कासदा कपड़े दी गरंटी है सीते खोई तागे दी टांके आंदी जोड़ दी गरंटी है पर गुरु गरंच सहीब कि देने इना कपड़े नू मान करन वाले आ तेरी गरंटी है कि जेड़ा कपड़ा दुकान तो ओना हो सकद है कि तेरा खपनी ना बाण जाए तेरे शरीर दा कोई प्रोसा नहीं कपड़ा भी सदीव निबन वाला नहीं बाबा साहिब जी दाए बाणी शलोक है खिंतर मेखा अगलिया जिंद ना काई मेख कपड़े नू जिनने मरजी मेखा टांके लाला है पर जिंद नू किनने टांका लाने जिंद ना काई मेख वारी आपो आपनी चले मसाइक सेख आपनी अपनी वारी तो रुपए मेरी बेंती कहे के दिश्दा होया कपड़ा भी ए ए बदार्थिक दिर रहन गे इतनाल नहीं जाने कपड रूप अगला शब्द में वरते है रूप रूप दा सबांदे सुंदरता नाल ए भी सचाईजे गुरू गरंत सहब दी बानी ने सुंदरता ते जोर देता है पर चमडे दी सुंदरता दी थां ते आत्मा दी सुंदरता ते जोर देता है गुरु ने मन दी शुता ते योर देता है इससे करके जदो सुहागन दे शिंगार दी गल कीती उदो भी गुरु ने क्या एमन सुंदर अपना अखर नाम में जीट है रंग री अपने इस मन नो तू प्रमातमा दे नाम विच रंग शुत गुरु रूप दी जदो गल कर दे ने अव थोड़े ज़े बचन सी ले लिए क्योंके चमडी लंग देखो लोका नो अकर्शित कर दी इनो गल नो लोका के भी ना पां कर दी ते एक निके ज़े बच्चे तो लेके मैं कल परसों ही क्या सी कि एक छोटा ज़े बच्चा तुछ अपने करांच देखोगे दो टाई साल दा बच्चा भी कपड़े परासट ने लच्वू कर देंदा है ओ केंदा मैं इस कपड़े ज़े मिनु चंगा नी लागदा मैं आ कपड़ा लई करना हूँ दा मतलब वस निके जाए इनसान दे अंदर भी एक फुरना टिके है जिन वज़े जबान नल बोलन दा पता ने चंगे मंदे जी समझ कोई ने ओ भी अपने रूप नु निका जा नियाना भी लोका नु परवावद करना जान दा है के एक अपड़ा ए रूप मेरे ते चंगा लगेगा हजूर के ने जो जो बंदे दा विका सुनदे बावडी दा त्यों त्यों फिर एदी चंड़ी एदी तुचा एदी देख लो कानो परवावद कर दी ते पूरा जोर लान दा है के मेरे रूपनों लोक सभीकार में कुरू गरन सहीब चौँ देखिए मापुर खांदे बोलने उन्हाने रूपनों देखके जड़ियां उदारना दितियां और इस करके दितियां के बंदेया किते तु इस चंड़ी तो उपर उठके ब्रम नल जोर सके तु चंभ तो उपर उट्शके दो तिन बचन लाँगे सी बाबा फरीद सहीब दे कबीर जी दे तन गुरु नानक सहीब महराज जी दे बाबा फरीद सहीब दे दो तिन बचन ने जी खाँच करके रूप दे स्बंद बेचे ते उनने उना विचो अपनी जिन्दगी दा तुजर्बा देता है उना दा एक सलोक है जी कि इन्दने मैं ओ अखां देखिया मेरी बिंती है मैं शब्दों ना अपने ली वरते है कि इन्दने मैं ओ अखां देखिया जेडिया खर्न वर गिया मोटिया अखां सन खरनिया दिया अखांदा मुकाबला कर दिया सन पर जदो ओदे विच कोई सुर्म चू विच्चो सुर्मा लहे के एक सुन्दरी रूप बनती अखांच पान लग दी सी ते कई वरी सुर्मा पीन वाली नू कबोल दी सी कि सुर्मा मोटा रह गया पीसा नहीं क्योंके सुर्मा मेरी याँ कॉमल अखांदे विची रड़कदा बया गया ओदे चू पानी निकलना मैं फिर बिंती करां कपड तो गे शब्दा गया रूप मेरी याँ अखांच सुर्मा रड़कदा अक्खांच लाली आगी सुर्मे करके बाबा सहब किनने में ओ औरत जेड़ी अक्खांच सुर्मे दी तारीनी सी जार दी अज मौत तो बात ओधी खोपड़ी में देखी ओधी खोपड़ी विच अक्खांवाली थांते खोड़ पही है के ने मैं देखिया के पंचियां ने आंडे दिते ने आंडेयां विच यो पंचियां दे बच्चे निकल देने मैं खोपडी को खोल खलो के क्या लोको जदो खोपडी विच जिंद सी उदो ए सुरमें दी तारी नी सी जार दी अज किते गया सुन्दर कैन वाला ओधी खोपड़ी दियां अखाँ वाली था थे अज पंचियां ने अंडे दिते होए दे कि में जार गई ए बचने जी जिन लोयन जग मोया कपड रूप जिन लोयन जग मोया से लोयन मैं के इंदने मैं वेखे दा मतल पामा के साचे वे संप परदाई टीका करके इंदे सन एक उस और दा जिकर है जड़ी आपने सुहपनना लोकानों कर्शित कर दी सी जिन लोयन जग मोया से लोयन मैं डिट कजल रेखना सेंदियां से पंकी सुवे बिखित सुवेदा अर्थ उते बच्चे दिते उना अखांदी खोड वेच बाबा बाबा सहीव दा बचन ओके इंदे ने के जदो इनसान जिंदा है चे ते रखो निकी जी चरीट वी आजा है सारी रात नीद नी पेंदी बाबा सहीव किन ने इनी बाडी कौमल करली बंदे ने रूप नू रात नू साउन लग गयां जे किते दरी वेच खेस वेच बिस्तर ने चे वाट रहे जाए ते सारी रात पासे मारदा है क्योंके बाडी उनू सहार दी ने पर किन ने मैं आपनिया अक्खानल देखिया ये भी बाबा साभी ने लिखे किन ने मैं अक्खानल देखिया कि जेडा बंदा दरी दे वाटू ते पलसेटे मारदा है पासे मारदा है ओदे सराने इट रख के मना मुई ओदे ते मिटी पा देती जमीन चो कीड़े निकले उना कीड़े ने उस मुर्दे दा मास नोच नोच के खादा के ने रूपनू संभालन वाले आ जयूंदे आता तू एक बिस्तरे दा वट बरदाश्ट ने सा करदा अज जिदर दे कारप दे पा गए सद्या हो गया उसे पासे पे आए अज ता तेरा मास भी को कीड़े नोच के खा गए किते तरा रूप गया गए उस सलो के जी एट सराने पोहें समन बाबा फरीद जी एट एट सराने दार ते मरन तो बाद कबर भी दफनाना एट सराने पोहें समन कीड़ा लड़े ओ मास कीड़े लड़े मास नोच के तड़े हाँ जुगवापरे इकत पया पास आख कबरांच जिदर कारदे लटा गया प्यारे हो ओधरी बंदे लेटे पैने आज तीकरा किसे ने पास आभी नी पल्टिया महरज के लड़े अगया जिद शाचा जिदर के लगयारे हो आज कालनी मैं तो सांसाब ने चाड़के जा ना साथ गुरु के लड़े ने कपड़नी केबल अरूप भी इससे करके साथ गुरु के लड़े जे परमातमा ने सुंदरता दे तीक है उस सुन्दरता दा भी परमातमा दा शुकर कर नहीं ता बाबा साहब दे बोलने आज यड़ी सुन्दरता वैसे ता बंदा साचे जे यतन बड़ा कर दा जे कोई महसूस ना करे और पूरा जोर लगाऊंदा है शेर जे ता है ये ना जी भी मर्दे दम तक ए ना पुले खा पहे जाए भी मैं करूप हो गया शेक साधी ने क्या केंदा है एक औरत ने अपने केसां ते कल फुलाई वैगरू जी मैंनो बख्ष देऊ सचाई है जे इस करके भी मिरते बड़े पा जाए शेयद लोकान ओ केंदा है चल माई तो केसां दे वाला दा रंगता चेंज कर जाएंगी पर जेड़ी मास भी चुरड़ियां पहेगी याने ते खड़ियां ची कोब पहेगे एक एड़े हथा उडेनल ठीक करेंगी को ताकत है उन्हों ठीक कर सके इससे करके बाबा जी ने बाणी ची क्या तू काई गर्ब है बावली जैसे पादो खूंबर आई तू तिस्ते खरी उताब ली बाबा रवदास सही जी पादरों दे मीने तूसी देख्या होना है जिते रूडी पई हो ते खूंबा निकल दियां कैविर निकियां निकियां क्यां खूंबा बढ़ियां सोनियां लग दियां ओधी उमर कोज केंटे वे ओ किनरे एदी कुछ केंटे उमर जरूर है पर तेरे रूप दीता केंटा वी उमर नहीं पता नहीं के खूंड आत दा सोना लगना एको जी पीड उठे सारे शरीर दा रंगी काड़ा पह जावें कोई पता नहीं तू काए गर्बै बावली जैसे पादो खूंबर आई तू तिस्ते खरी उतावली एसे नुसात गुरू ने में दोक सिर्व और बिंतियां कर दियांगा के सची गल बंदा पूरा योर लांदा मैं सूना लगां बाबा साहिब ने ता शब्द भी वरते है प्रीदा मैं पुला वा पागदा वो भी ता रूप खें मत मैली को जाए गैल रूर न जानदा सिर्पी मिठी खाए यहाद एक बड़ी परातन कटना मैं पड़ी सिक्वार उर्दू दी एक बुस्त किसी के बादिशा अपने शरीर ते कीमती कपड़े पांदा सी थोड़ी जी मिठी लाग जानी नाली नोकर उंदा सी पूंज देंदा सी ओधे इलाके व सची मुची संत होगे सही सची मुची दरवेश होगी तुर्वेश होगे दुनियां दी हर दर्वेश दे चोख जान दी penet है नंदलाल सही कि मेंनू गुरु गुबेन सिंग जीो सिन नंदलाइन जेडा रुखानीय दा चोड़ा पालेगा समुनदर तो लेके चंदर बात हर ताकत ओदे पेरा वी चोक जाएगी जेड़ा रब दा दर्वेश बन जाएगा दरलिबास से बंदगी शाही तो रास्त दौल ते अज माह के माही तो रास्त ते दो लवज ने माह ते माही एक दा अर्थ पानी समुंदर दुझे दा अर्थे चंदर्मा समुन्दर दी तै तो लह के पावर थे के चंदर मादी उचाई तक हर चीज उदी गुलाम बाण जान दी जड़ा रब दा दर्वेश बाण जान दा उज वैसे लफज दर्वेश पंजाबी चा गया है इफ़ार्सि दा लफज दर्वेश दर अवेश एदा अर्थे दर्वासी उते डिग गया हुआ लटकया हुआ उदे अलाके चेक दर्वेश रेंदा है पर उह मस्त मौला परवभा नही चिसे दी करदा कोई पता नी वड़े तो वड़े बंदे जाना उने बोल की पहना है जो आवे मूच बोल देंदा है बादिशा ने ओधी खियाती ओधी परसिद्धी सुनी ओधा एक को एक चेला ओधे ना रहींदा है दर्वेश दे जड़ा रोटी पानी थोड़ी जी बढ़ा लिंदा है जंगल चे दूर रहिंदा है बादिशा दे मान चाहे चलो असीस ले ये दर्वेश दो पर किसे क्या भी कले जायो क्यों कोई पता ने उने बेजती कर देनी बेजती दा मतलब उने सच बोल देने ओ अपने संत्री मंत्री वजीर लेके जी जंगल नो तुर्पया बाकी सारेया नो कुछ दूरी ते रोक देता आप बादिशा जी पैर्च कीमती जोड़ा पाया कीमती पुशाक ते चले आजए दर्वेश एक निकी जी चटाई बार विशा देनदा सी साफ जी ओधा मतलब सी जिनने उना बार आके बैठ जाए आज उने चटाई जदो विशाई ते पता नहीं की वोया एक कोदम आवाज दे के बादिशा दे आउन तो पहला दर्वेश अपने सेवादार नो केंदा पाजिके आ केंदा माराज हुकम केंदा आज जे चटाई बटा के विशाख विलेट के अंदर रख दे आज बार नहीं विशाणी वो भी समझ गया आज रमजे कोई दर्वेश दी उने हुकम अन्या जी ओचटाई साफ लपेटी कपड़िया कहलो अंदर जाख देता इनी देर नो बादिशाह गया फकीर बटा अपनी मौच मैं सिर्व इस करके कहानी लेली है कि समझ पहज़े मैं बिंती की करनी चाना क्योंके गुरू साइब गुरू नानक साइब केंदे ने चवद्वी पौड़ी चे रूप ते कपड़ा शरीर ते शरीर ना जुड़ी कोई घार चीज आपाते आके जानी पर साड़ा पुल एका जे असी अजेवी बंदा मरदा है कोई एन का चोके पोग गुर्द वरे तुर्याउमदा है कोई खुंडी चोके कोई शत्री चोके कोई खेस भी शत्री चोके तुर्याउमदा है बाबे नो अगे काम माउन गे ते जिदो मेरा ख्याल है एक थे साड़े शहरा है जिदो किसे दा सस्कार हुनदा है पौड़ी पढ़की पोग पांदने कपड रूप सो आमना चर दुनिया अंदर जामना बादशाया फकीर बैठा सी नेतर मुंद के उन्ने नजदीक आके खंगूरा मारें पर दर्वेश ने अख्या ने खो लिया ओ ये अपनी जबान तो बोलके केंदा है फकीर बाबा सलाम अर्ज करना अख्या खोलन तो बिना केंदा बैठ जा हाथना इशारा कीता बैजा ओधी इगोनु खौमेनु साट वजजी भी मैं बादशाः लोकी मेरे पैरा थले कीमती गलीचे विशान देने एक इंदा बैठ जा मेरे बैठ ली कुछ था बोरी भी ने मिशाई जड़ी विशी से ओभी अंदर खादिती सी पहले उन्हें क्या फिर बादशान बादशाने सलाम अर्ज करना उन्हा शारा कीता ठीक बोले नी बहे जाएदा मतलव हाथना उन्हें दूजी वरी फिर बोले या शायद मेरी आवाज पहचान ले फिर केंदा महराज सलाम अर्ज करना उन्हें फिरा थना क्या चल बैठ जा तीजी वारों ने क्या इनु शायद पता निकेंदा मैं बाद शामा चल के यां सलाम अरज करना फकीर ने अखां खोल के क्या मैं नु पता था उदू लाग गया जी जदो तू चल पर आसा है ते मैं तेनु क्या है दोवरी बैंदा के उन्हें जमीन थे फकीर दे बोला चे एक रबी अग सी बोला ने उन्हें कमा देता हो बैगया जी उन्हें बैठा चौंकड़ी मार के नहीं जे चौंकड़ी मार के वहिंदा ते कीमती पशाक मिटी जबार दी मिटी भई सी उन्हें कीता की जी बाधिशा बैन लगा उन्हें अपना जिड़ा चोगा सी ना चोड़ा उन्हें पिछो लपेट के चोली च पांके पैरा पार बैगया नेठ के नहीं बैठा चॉंकडी नहीं आरी नेट के नहीं बैठा जदो अपने चोले हो संकोच के बैठा पैरां पार उन्ने च्रन फकीर ताड़ी मार के असे आते चेले हो आप अज़के तेनों आई तमाशा दखामा राजा सोच दा भी एक मैं एक फकीर ते कि चेला ये तमाशा किदा बन लग गए केंदा आ मैं तेनू तमाशा दिखामा चेला पाज़ के आया फकीर ने जड़ी गल की और सुन वा लिए ओ केंदा अज तू बादशाह है तेरी पशाक लखार पहियां दी कीमती हो सकती है पर केंदा मैंनू दो के ऐस चीज दा लगगा ओ मिटी दे बने को पुतले इस मिटी तो नफर्त करने जिदे तो तू जम्या होया अनखने सब तो बड़ा तमाशा है एवे मिटी दा पुतला वी मिटी विच मिलनू त्यार नहीं इना हंकार इनू अपनी रूप दा बस तर दा मैनू याद आगया जे थे ओ दो सत्रानी शेर अर्दुच फकीर ने उची आवाज विच क्या हजरते इनसान का कै सातकबर तेज कै चेले नू केंदा देख हजरते इनसान का कै सातकबर तेज कै खाग का पुतला बना मगर खाग से परखेज कै मिटी चो जम्याएते मिटी तो नफर करदा अपने रूप करके मेरे बाबा जी किन ने रूप भी टलेगा साचेवे एक खोड पहनगे एसे करके बाबा साहिब ने क्या तेरी चमक दी कुई चमड़ी ते साप दी चमक दी कोई फरक नहीं साप ने भी एक दिन कोई छड़ के चले जाना है तुम भी एक सुंदर चमड़ी नूचा डिके चले जाना है कबीर गर्ब ना कीजियाए देही देख सुरंग कपड रूप सुहाम ना कबीर गर्ब ना कीजियाए देही देख सुरंग आज काल तज जाओगे जो कांचुरी पुजांग में बिंती कर दे आज बंदा इना को दुखी है तो आड़े सामने इस संसार्च बढ़ियां कटना वावा पर दिया ने जेड़े औरतां जेड़े मर्द अपने शरीर करके बहुत जादा लोकानों प्रभावत कर दे स्वापन करके जदो सच मुछ ओना दी बौडी करूपता दातार न कर दी कई वरी ओ बंदे सूशाइड कर जांदे हैं बड़े बंदे जी ऐसे औरतां फिलमाच करने वाली हैं पढ़न सुननों कई वरी मिलदा है सबजेक्ट साड़ा ऐस है कि जिनना ने सारी जिन्दकी चमक दमक जबतीत की ती जदो बौडी टल लाग दी ओनानों लोकान दी पीड त यहां ते एथो तक अपनी ओस डिग दी होई शाख नों बरदास्त नहीं कर दे कई वरी सूशाइड कर जने मर जांदे हैं सत्गुरू कि ने जे बंदेया तु समझ के जिमें चमक दी होई साप दी कोंजे से तरह तेरा शरीर कबीर गर्ब ना कीजिए देगी देख सुरंग आज कालता जज जाओगे कपड रूप च्वावना आज कालता जाओगे जोंग कांचुरी पुजांग अगली बिंती मैं सिर्व इस तोकते गोर करके अशी शलोक वारांते वदीक पड़ने गुरू गुरन सहीब चे पहला शलोक ही कपड़ते रूप देखे गुरू नानक सहीब दा पामियों साधे पंजाब दे कल्चर दी गालख हैं के नू अपनी सास दे पैरां विचे चुक दी मत्था टेक दी पहला साधे पिंडाज के ने राम सदकार दी जाना होन गाल नी रही यह नी के मैं और दे अपमान जनक होनता चड़ों सास नू के ने मत्था टेक ना उनता क और वलेन वेस्तना यवाजयां मार दियें जिमें न्याणे नों बाज मारे दिन दिए ए चूट नहीं इस सड़ा कल्चर नहीं प्यारे हो इस सब्यता नहीं उते सवाद है उस उस लोग चूट के एक हुसन सुंदर ताच पर्या होया शरीर अपनी सास हगे चुक दी नहीं ते जे कोई गुर्मक सकी पोच दी खै क्योंके उदे अर्थ जे अकरी अर्थ करांगे कईवरी के यां ने जार नहीं सकने हो पर है उसाच सहली पोच दी मैं कदी ने देखिया तू अपनी बज़र्ग सास नो चोके मत था ठीके उन्हें कहा मेरी सुंदर ता मेरे जो बंदा पहार खे में चोक नहीं सक दी उन्हें कहा सुन मेरी गल जिस रूप दा तू मान करनी है इन एक दिन खे हो जा नहीं मैं ता ओ किले देखे जिड़े पहार वर गे पकेशन किरदिया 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 कि दिन मिटी दा तीर हो गये इस सलोक ने जी ओतंगी पैहोरी गहरी गमीरी ससुड सुया केव करी ओतंगी दार्थ उच्चा कद पैहोरी एदार्थ आप समझ जाओगे जिन्नों रबने जोबंग दिता जी गहरी गमीरी ससुड सुया सुया दा अर्थ मत्था टेकना ससनु के में मत्था टेकना ससुड सुया केव करी निवन न जाए थनी अगे महराज के देने गाच जे लगगा गिडवडी कपड रूब सुहामना चल दुनिया अंदर जामना गाच जे लगगा गिडवडी सक्ये तौल खरी सहे पीटें दे डिट में मुंदना गर्व थनी तेनों खंकार का दा अपनी जोबंदा मैं बिंती कराँगा पौडीच मेरे साथ गुरू अजसनों समझा देने के एक कपड़ा शरीर न जुड़िया चीजां ते दूजी शरीर दी सुहामना कपड रूप सुहामना चट दुनिया अंदर जामना शरीर लेके आया पर लेके जाना नहीं ये नुच्छड के जाना पहने आया जुरूरे पर जाएगा नाल नहीं बाबा जी ने किया ए शरीरा मेरे हर तुम मैं जोत रखी ता तू तू आया है पर जाएगा नहीं कपड रूप सुहामना चट दुनिया अंदर जामना ते अगला बचने जी मंदा चंगा आपना एडे नू करना लगए जी ये थे आपना पढ़ना खै आपना नहीं पढ़ना मंदा चंगा आपना आपे ही कीता पावना तू अपनी जिन्दगी चै कोई कम कीता है मंदा पैड़ा पावे कीता है चंगा मंदा चंगा आपना आपे ही कीता पावना जो तू आप कम कीते ने ये ते नू पाना जरूर पएगा पुगतना पएगा और ये थे कईवरी सवाल उठ दे जी आम तोरते क्या जानता है नहीं जी कोई किसे ने पुछना नहीं जी बड़ी गाला जी कल चली ए में ड्रावा देता है ते मैं जदो कथा शुरू कीती ना जी आसा की वार दी ते मैं पहला भी कहा मेरे मांसी भी चवी पौडियां ने ते चवी दिना समापती हो जागी ते मेरा ख्याल है शायद एक सो केंटे तो ज्यादा भी चार हो वेगी सिर्फ चवी पौडियां दी जदो दूजी ते तीजी पौडिया आई मंदा चंगा आपना हुण एई क्या जंदा बंदा सची गाल जे एई रालब्दा भी चुटकारा हो जाए कैदे जो मर्जी कर किसे ने लेखानी पुछना है ताई वे चूठे ता परंबना आया होए मैं बेंती करांगा एमें पुले खेचना रेओ जो कुछ करमसी करने है करमा दा लेखा साड़ी तो पुछिया जाएगा देखो दूजी ते तीजी पौड़ी आसा की वार में कथा कर चुका मैं परमान वजो अर्ज करांगा दूजी पौड़ी है के नानक जी उपाये कै लिखना में तरम बहा लेया जदो दी कथाई से मार्ज कीती सी ए जड़ा शब्द कहना जी ए थी सब कोजे मैं बेंती करांगा ओथे शब्द ए थे नहीं मरते है जिस दिन जीव पैदा कीता ए दे करमा दा लेखा लेखनली रब ने तरम नाड पैदा कर देता तरम राज शब्द के युरिवर देया नानक जी उपाए का लिख नाम है तरम बहा लेया अगली तो की ओथे ए थे थे ओथे चो व्याकरनू सार फर्क नी ओथे सच्चे की साच निबड़ा चोन वाक कड़े जजमा लेया मंदा चंगा आपना ओथे सच्च निबड़ेगा जेड़े बंदे रबदी अबादत तो विखूने ने दोशियानू जजमा लेयानू वाक किता जाएगा नानक जी उपाए का लिख नाम है तरम बहालेया ओथे सच्चे की सच्च निबड़े चोन वाक कड़े जजमा लेया थाओना पाएन कूड़े आर आपे ही कीता पाऊना कूड़ेयानू थानी थाओना पाएन कूड़े आर मू काले दोशिक चालेया तेरे नाए रते से जिन गए खार गए से ठगण वालेया तेरी बंदगी वाले जित गए बाकी खार गए लिख नाम है तरम बहा लिया पर ओ तका नहीं करदा अगली पौड़ी पड़ो एस सियासा की वार दिती जी पौड़ी पौड़ी आपी ने पोग पोग के खोई पसमड पहुर सदाया जदो आशरीर सड़या ते अंदरो पहुर खंसने उड़ारी मारी आपी ने पोग पोग के खोई पसमड पहुर सदाया वड़ा होवा दुनीदार गाल संगल कात चलाया हूँन बड़े एविक विश है जी किदे गाल चे संगल पाया एते ता मरेन उस रोपे लोकी पाई जाँ दे गाल चे मर जाया थे कपड़े कपन पाया जी याद रखे हो तेने शरीर ने एक सथूल शरीर एक सूक्म शरीर काई एक कारण शरीर काई ओ संगल तेरे कीते हो करमा दे बंदन ने वड़ा होवा दुनीदार दरते जदो मौत होई वड़ा होया पूरा होया वड़ा हुआ दुनीदार गल संगल कात चलाया मन्दा चंगा अपना इस तोक्ते मर्ज कर रहे है अग्य करनी कीरत वाची है अग्य क्या है ए थोड़ा क्या है पिछे अग्य दा अर्थ मतलब एमें पुले खेचना रो भी किसे ने पुछना लो की अपनी मनमर्जी कर दे अग्य तेरी कीती कोई करनी वाची जाएगी अग्य करनी कीरत वाची है ते महराज किने ने बै लेखा कर समझा आया कैन लगे बैट जीव तेनू तेरे कीते करमादा लेखा समझा आवा तू की करम करतूत कीती बै लेखा कर समझाया थाउना होवी पॉंदी होण नी पता लगदा पॉंदी दार सुनदा जुती होण जदो सटां बज़ लगई है समझ कोई नी पहें दी बै लेखा कर समझाया थाउना होवी पॉंदी होण सुनी गए क्या रवाया थे कि ने मन अंदे जण मगवाया जो असी कर रहे हैं नै फिर बिंती करांगा करम की नाल जान दे ताहीं circ siitä ने क्या असी पाथ करने हैं कि ददाय दोश ना देऊं किसे दोश करमा आपने हैं जो मैं किया सो मैं पाया दोश ना दी जाए अबर जाना फ्रीदा लोड़ा दाख बिजूरियां किकर बीजाए जाट पहली वहां के बीज किकर दा पाके आयां ते आस करना है मिनू दाखा मेरे जन बजूर दियां जे किकर बीज्या ते कंडे मिलनगे जे दाखा दी वेल लाईये ते एक दिन दाख मिलेगी लोड़ाएं डाख बिजूरियां किकर बीज़ाएं जाट खंड़ाएं उनकताएं दा दा सारी जिन्दगी सूत कटदार आ पेंदा लोड़ाएं पाट रेशम दे कीडे ता पाले नहीं रेशम पानू कि तो मिल जाएगी। जेहा बीजय सोल उने मंदा चंगा आपना। हाँ पर एक में बेंती कर देयां के गुरु कुल बड़ी बड़ी ताक्त जे। जे गुरु बख्षन ते आजाए ते करोणा जनमा दे पावी साड के रा कर देंदा। इस सत्गु कुल समरता खे। मारे ने शब्द बरते हंड़ उन्द कुताएं दा पैंदा लोड़े पाट मंदा चंगा आपना आपे ही कीता पावना। जदो किते हजूर दे ए बचन पढ़ने आपां के अमल सरानो लेखा देना आए कठन दूत जम लेना क्या तै खटेया कहां गवाया। चलो शिताब दिवान बुलाया जल्दी तो रहे। सत्गुरु किन्द ने मेरी फिर बेंती सुने हो। जड़े ऐसी कर्म करने है ना चलो कर्मता रह गया। मन लो एक बंदे ने पाप कीता, चोरी कीती, किसे रहाक खादा विविचार कीता, कर्म नो सौ साल हो गया कीती है, असी साल हो गया। पर उस कर्म दी जड़ी काल के साधी जिंदते लगी है, उने फिर अग्ये नाल जाना है। चंगे भी जान दे या मंदे भी जान दे या। इस से करके दासन एक वार अरज कीती सी, आज तक कोई भी बंदा दुनिया चे ना खाली आया ते ना खाली गया है। ओ जी जे मैं ए पड़ो मैं पहली तो कापनी खंड़न नहीं कर रहा कि कपड रूप स्वाबना चे दुनिया अंदर जामना। कोई बंदा आज तक मैंनों दस सो दुनिया चे खाली गया है, कोई तानपदार थ नहीं गये। पर गुरु नानक सहीब के ने तुर लग गया, कोई अवगणा दिया पढ़ गया, कोई गुण ना ले गया। नानक सुत्ती पही है, जान विरत्ती सन, गुणा गवाई गंठडी अवगण चली बन। फिर मैं बेंती करांगा गुरु मको, जे तर्म दे कर्मने, शुब कर्मने, बंदगी सिमरने जिनने भी तुछी कार रहे हूं। कर्म भी तेने तरह देना ना कर्म फिलास्पी गुर्बानी ने बननी एक है परालब्द कर्म एक है किर्यामान कर्म एक है संचत कर्म तेन कर्म ने एदी थोड़े जार्थ में कर देना किर्यामान कर्म दा अर्थे जो सी प्रेजिंट चिकार रहे हैं जो उना आपा कथा कर रहे एक अद्धे केंटेतो बाद आज जो सी गुरू का अर्च कीता है इने संचत कर्म हो जाना है एक कर्म कठा हो जाएगा एक कर्म कदी जिन्दगी थड़कन लगांगे एक गुरू को बैटा हो या कर्म परालब्द बनके साड़ी रखवाली कर दाएगा एनों थोड़ा जाएएउं समझो सिद्धी जी उदारन में देना दुनिया भी समझ पह जाएए एक बंदा जौब कर रहे है मन लो दुकान ते बैठा कम कर रहे है ओ किर्या मान कर में शामनों उन्ने जो कमाया है जो दो पैसे कमारे है ओ दो किर्या माने शामनू उन्हें कठा कीता गल्ला खोलिया भी एन्हें अज कठे हो गए वो शामनू संचत हो गए ने जे किर्या मान तो बिना संचत नहीं होंदा उन्हों जेडे गल्लेच कठे हो गए जैक आगए उन्हें क्या भी एक काम करो आपैसे खर्चेवी चूँ ए पैसे जमा करा दे और बैंक चाँ संचत करम की परालबद बांदीे पहला कमाया कमाये कोई जमा कराये ते जितन मसीबद कोई आई केंदा कबरा हो ना अपने जमा कराये कोई पहने हो दे विचुकडालो का मसार जाएगा मैं बेंति करांगा को किरेा मान कर्म चंगे कोंस ते संचत बांग जांदेने संचत कर्म के ते पीडा पायेगी मौदी ते सच मुझ साधी रखवाली करने के सत्गूरु ने बाणी चे कया जो तू कर रहे हैं मंदा चा चंगा ए मेरी मेरी जियो नो मेरी आत्मा नो पाना पहना खे बाबा फरीद सहीब जैसे मा पुरुखता क्या ओ ओ हर चीज चो कोई सिख्या लें देने पुराने समय अज भी कई थामाते न जी कड़े आल वाज़ देने वड़ियां केंटियां दरबार सहीब गेवी कड़े आल पे वाज़दा है जदो कड़े आल वाज़दा सी ओ दो पैर ते कड़ियां बाद वाज़दा सी है ओ चोट वड़ी कोणी पैर कड़ियां दी छोटी वो जदो कड़े आल थे थोड़ा मारे थे ओ दी साउंड किनी दूर तक जान दी सी गूंज दी सी उस दर्वेश ने साउंड सुनी अवाई सुनी कड़े आल दी अखाँ जपानी पार के क्या वरीद इस मैटल ने पितल ने ता कुछ नी बगा डिया ना इने किसे दा हक होया ना किसे ने बुरा देखे आ ये बे दोशा मैटल पहर पहर कड़ी कड़ी बाद सटां खान दा गूंज दा तेरे शरीर दा की बनेगा जिनने जनम तो लेके आज़ती करा करतूँती चंगी कोई ने की ते ओ उस लो के जी दर दर वाज जाय कै क्यों डिठो कड़े आल कदी लोए दा कड़े आल देखें दर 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 वाज जाय कै क्यों डिठो कड़े आल ओ ने दोसां ओ दा कोई दोश नी ओ ने दोसां मारी एक हम दोशां दा क्या हाल कड़ी ए कड़ी बाद कड़िये कड़िये मारी है पैरी लेस जाए पैरी बह वचन है पैरांदी मार पहिं दिए सो खेडा मी जुन्दा है बाउडी मंदा चंगा अपना सो खेडा कड़े आल जो डुखी रहन विखाए सत्गुरु केंजने वबंद बंदे कपड रूप सोहावना छड दुनिया अंदर जामना मंदा चंगा आपना अपे ही कीता पामना जो कीता हुन पाए इनू बठ अग्ये माराज किनने फिर खोया की खुकम की ये मन पाम दे राहे पीड़े अग्ये जामना खुकम की ये मन पाम दे खुकम दार्थ ये थे बंदे दा हुकम जिदे कुल ताकत शक्तिक है मन पाम दिया जिनू कहलो चामदिया चलाईया खुकम की ये मन पाम दे शरीर भी चुन देया मन मर्जी कीती एनू मार देवे पागला देवे जुत्ती मार देओं अंदर सड़ देओं ते परचा कर देओं इनु गोली मार देओं इनु फलानी थां ते सड़ देओं मेरा बाबा नाने कहिंदा ओए खुक्म चलान वाले आ चेते रखी मरन तो बातो ओ रस्ते चो लंगेगा जिते तिरी आत्मा को ला उठेगी अग्ये पीडे रस्ते जाना खे चलो कहियानी शवद पुर सलात वरते उन्ज गुरू गरन सहवते पुरू सा करो सानू नहीं पता गे कि वापरने पर गुरू केंदा मंदे करमा वाले ना ले कुछ खुणा है मन मर्जीद हुक्म कीते जो आया हो कुछ करदा रहा बंदा हुक्म कीए मन पामदे रह पीड़े अग्या जामना इसे नू गुरू जी ने बानी ची शब्द वरते है जी कि नानक आखे रे मना सुनिया सिख सही लेखा रब मगेसिया बैठा कट वखी तल्बा पौसन आखिया नो आवाजां पेंदियाने तल्बे आ जानता है पेशी हुन दिये तल्बा पौसन आखिया बाकी जिना रही अजराइल फरेष्टा खोसी आए तही आवन जानना सुजी पीडी गली फही कोडन खुटे नान का औरक सचरी खोकम किये मन पाम दे मन मर्जी दे ओ थे मैंके दिन क्या उन्हें थोड़ा पुछना भी तू कितों दा सीम से कितों दा पीम से कितों तू प्रेजिडेंट से रब दे कार विच बडी गार थोड़ा जाने दे जिन्दा की बनेगा हुकम किये मन पाम दे मन मर्जी दे हुकम कीते रह पीड़ा अगय जामना ये से नो जी साड़े एक शा महम्मद मुसल्मान कवी होया जिन्ने जंग नामा सिंगांदा लिखे है उपड़ाया भी जानदा है उदिया अकसर कई सत्रा साड़े आम जबान ते चड़िया ने हिंद पंजाब दा खोन लगा दो में पात पासी पहुचा पारिया ने उसनों शुरू कर दे हुने एक बैंत लिखे है जिन्ना लोका ने हुकम चलाया अपनी मर्जी दे ओ बैंत खे जी ए जग है सराए मुसाफरां दी एते जोर वाले कई आए गए बड़े ताकतां वाले ए जग है सराए मुसाफरां दी एते जोर वाले कई आए गए शैदाद नबरूद फिराउन जे ए सारे बादिशाने शैदाद नबरूद फिराउन जे दावे बन खुदाय कहाए गए अकबर शाज जे विच दिली फेरी वांग बन जा रहे आप आए गए शाम हमदा रहेग राख पीड़ाय अग्या जामना अग्या बाबाजी किन नंगा दोजक चालेया खुण पड़दा कोई नी मेरे मांचे से भी यह जड़ा नंगा लफ जावे गए दे अर्थकी करांगे कि बौड़ी करके नगन स्तरक करनवला कहेगा बौड़ी ता सार देती नंगा दोजक दार्थकीक है नंगा दोजक चालेया तां दिस है खरा ढरामना माराजी ने शब्द बरते आखे असलच किये जदो बंदा जेंदा है उदो परदेच जेंदा है नंगा दोजक दा की अर गा क्योंकि नेटवर्क के हो जासी जिन्नामर जी पाप कीता मेरा ख्याल कई बंदे ऐस मुलक वेच खिमा करे हो ऐसे खोने ने जेड़े वड़ियां पोस्ट आते ने पाँ पेने को कीते ने पर पढ़ दे थे पैसे नल सारे लुके होे ने पढ़ दे पह गए ना किसे नू प किता जाएगा तेरा कोई भी पाप दुनियाच पढ़ दे ना लोग साकता पर रब दी दरगावीच पढ़ दा नहीं हो पैना नगणो के तो रेंगा ये दा मतलब समझ गया ना कि तेरे कीते होई पापां ते कोई पढ़ दा नी मेनू तान लगा क्योंके बानीच बचन ने हजूर दा एक बचनों दे दे किवाड अनक पढ़ दे में पर दारा संग फाक है जदो तू विबचार करने पढ़ दे थले करने तू लोग के करने तर्म राय जब चितर गुप जब लेखा मांगा तब कौण पढ़ दा नंगा दोजग जा लिया दे किवाड अनक पढ़ दे मैं पर दारा संग फाक है चितर गुप जब लेखा मांगा तब कौण पढ़ दा तिरा ताक है चोरी का रदा बंदा मैं अगे तां के आसी जड़ा साथ गुरू ने कहा ने चो यकीन जान के परमात्मा में नो देख दा है पुराणे संपरदाई माहपुरी कटना सना दे सां के एक वरी किसे पढ़ाए कोई सादू ने अपने चेले आनो क्या के तोड़ी परिख्या परचाख है उनना कहा जी क कहने लगे आ कबूतरे इनो ओ थे इदा गड़ावड के ले आयो जिते कुछ देख दाना हो गए चलो कहानी सी जी है उन जड़े मेरे बरगे कले अखरी गया में लो के दे कामी कोई नी ओना चुके जी चाड़ी पीछे गया कपा मार के सेर लाके कहने लगे आ लो जी कोई न दा रहा शाम नो कबूतर पकड़े हथी आ गया मैं क्या कहानी है जी ओ आ गया क्या लगे भी तेनू था कोई नहीं लबी सारे असकी के दे मूर की रहा इनना कुछ पढ़े आ तेनू परचे चो भेलो गया उनके नहीं थे चाड़ी पिछे कोई नहीं देख दा वड़ दें उन्हें अपने उस्ताद नो क्या मैं जित्थे गया ना मैंनू सारियां था वाँते कोई देख दा सी उन्हें क्या काउन देख दा सी कोई बंदा केंदा जदो मैं मारन लग गया आपनियां अक्खा न ले नू देख दा सा ते मैंनू परतीत उन्हें दा सी मेरियां अक्खा इन्हों देख दिया पयाने उस्ताद ने ते कह हो थे मारी जिते कोई ना देख दा होगे उना खांच उतार अब भी देख दा है कोई पढ़ देनी जे पैने प्यारी हो थे ये थे चूटदा पढ़ दा है चलो जिमे मैं ए बचन कीता है अपनल बानी दा तब कौण पढ़ दा तेरा टाक है उते नंगा खै एक हजूर दा बचन हो रहां दा है जी हाट पटन बिज मंदर पन ने कर चोरी कर आवाए अग्वों देख है पिछों देख है तुझे ते कहा चुपावाए नंगा दोज की चाले आ तेरे तो किते लगाएगा लोक भी ने साकता सत्गुरू दा एक होर बचन तक्के नार पराईया लोक अंदर ठानी सन्नी देन बिखाम थाय मिठा मदमानी ओदेवचे हजूर ने शब्द बरते हा करमी आपो आपनी आपे पश्तानी अजराईल फरेश्ता दिल पीड़े तिल पीड़े काहनी नंगा दोज की चाले आखोनता पड़ दी कोई ने एथे फैला लुका दितियां वेच वेच जिनने अहल कारसम नाव लुका दिता सब कुछ चैसी भी आई होवे चेते रख्यो दुनिया दी जिननी मर्जी सुचेत अजनसी होवे जिनने मर्दी पालो पर रब दी दरगावी सब दियां फैलां खुल लणगी है नंगा चलेंगा कोई पड़दा नी तेरे फुरने सकार हो जनगे दिसनगे नंगा दोजग चाले आ ते माहराज किनने जेडे पाप सनना अपने पापानू देखे अपने आब तो डर लग पे आ करूप हो गया ना नंगा दोज़क चाले आता दीस है खरा डरामना ते महराज किन ने उन पले कुछ नहीं रह गया कर आउगन एथे सेब ने आउगन लफज बरते हैं जी कर आउगन पच्छो छच्छे ते खोड़ा है कर आउगन पच्छो तामना गुना कीते हुन कलाई पच्छतावा पहले पहाँ समझ कोई नहीं मैं सिर्व सारी पवड़ी दा जो असी हुनती करा तेन साड़े तेन केंटे मेरा ख्याल इस सलोकानों पवड़ी नो विचा रहे है पहले सलोक दा मतलब पखंट दा वखंकारना कर निमरता च्छोखे दुझे शलोक दा अर्थ तरमदे चिन नहीं बचान के जे अंदर कप्ट खे निश चोते आ पौडी च्क्या जो कुझ तेरे कोले तु छड़के तुरने केवल साइदा नाम तेरे नाग जाने पर कदी एकांथ चे बैटके प्लीज मेरी बेंती कदी एकांथ चे बैटके आपने बीते दी चाती मारे हो ते आउन वाले नो जुरूर चेते रख़़ए भी आपां जान वालेगा आपां तियारी कर ले सद्गरू किरपा करे तुसी काफी टाम देता जित्वा डाता अनवाद एक सलोक पंदरवी पौडी जेड़ी है मैं यतन करांगा पां में दिवान इश्तियार विच आई शाम ताकी शपेसां कि शैद काल तक आई ताक पर आप दिन मिरकुल खोर भी ने क्योंकि तुसे टिकाह बड़ा बनाया है रास बड़ा बढ़े हैं कल वसी शुरू करांगे जगो पवीत जन्यो जन्यो ते मैं यतन करना है जिड़े आत्मा दा जन्यो की है क्योंकि इसी कथा कर देया ए ए चसके लेके सनाने है बाबा जिन क्या खईता पांडे कात पर प्यारे हो आत्मा दा जन्यो ता पंड़त ले भी ओवे ते सिखले भी ओवे मैं एद अर्थ कोई और ना कर देवी सिखान जन्यो पवाता जी का जन्यो ओदेवीच चार गोनने तेरे कुल दया है ते तेरी आत्मा नाल जाएगी तेरे कुल करेक्टर जातक है संतोख है ते सातक है एच चार गोन तेरी नाल होएच चेते रखी तेरी आत्मा दा जन्यो है असी एक एक किस गोन दी वी चार करांगे स्वेरे आठ वजे ते शाम नू यतन करना है भी मैं सात वजे तो पंच-सात मिंट पहला ही कता शुरू कर देनी है पर जिनने भी पंच-सात शुरू जिनने भी खोनगे क्यों के सवाक आठ वजे पाई सह पाई हर जिंदर सिंग जिश शुरू नगर वाले ओनानों मैं बेंती कीती भी आजो बाबा जी दे वेले थी कदी कठे बैके कता कीरतन करना मैं यतन करांगा के हर साल कुछ देन बाबा जी ना सला करके खो जैन निश्चत कीते जान जदो समागम बड़े खुंदे ने चेते रखो सानोवी टाइम एनानी उंदा पर ओदे विच कोई कठा लड़ी वार जमें उन चाव दिये इस तरह कीती जाए कलनू सुबा शाम परसों में एक किरपा करेओ ते पाई साइब कलनू तवाड़े दर्शन करनगे परसों में देख लेना कोई होर गुरू का कीरतनिया मिल गया ते आपां सिर्व मकसल बनाएए खबे सज़े दी कोई गाल ने सिर्व जोड जाएए आओ सब्दा तानवाद जिनना जाना है जी सदके जाओ टाइम काफी हो गया है जिनना कुल बकत है थोड़ा जा नाम जापलिए ते सारे बोलेओ आओ ए जप्या होई अग्गे तुर्ण है एनो कोई ने जम्या खोन वाला एने सानो बचाना है करो किर्पा और उचारन करो जी वाल